उत्तर प्रदेश की सरकार ने 19 मार्च 2017 को जब शपथ ली तो उसके बाद कानून व्यवस्था के मुद्दे पर सरकार ने प्रबल दावेदारी पेश की और तीन साल पूरे होते होते अब कानून व्यवस्था की क्या स्थिति है, इस पर ज्यादा बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कानून मंत्री Brajesh Pathak जी। हम उनसे पूछेंगे कि कितना बदलाव तीन सालों में कानून व्यवस्था के मुद्दे पर आप देख रहे हैं, अपने विभाग के द्वारा आपने क्या बदलाव किए तीन साल?
इन तीन वर्षों में आमूलचूल परिवर्तन हुआ है। पहले प्रदेश में जंगल राज था, थानों में गुंडा माफिया कब्जा किए बैठे थे, एफआईआर पंजीकृत नहीं हो रही थी, बुरी तरह से प्रदेश में गुंडों का राज था। 2017 में जब से माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, पूरे प्रदेश में कानून का राज कायम हुआ है, शत प्रतिशत अपराध का पंजीकरण किया है। यदि कोई भी व्यक्ति चाहे कितनी भी पहुंच का हो, अगर किसी भी अपराध में फंसा या कानून तोड़ा, हमने कड़ी से कड़ी सजा दी है। उदाहरण प्रस्तुत हुए हैं। न्यायालयों में हमने ऐसे मामले जो अति संवेदनशील दर्जे में आते हैं महिलाओं बच्चों के प्रति, हमने उसमें शीघ्र न्याय दिलाने के लिए नए पदों का सृजन किया है। हमने इस संबंध में 610 नए पद सिविल जज जूनियर डिवीजन के सृजित किए हैं। इसके अलावा 100 पद अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश स्तर के, 100 पद सिविल जज सीनियर डिवीजन के, 110 नई पारिवारिक अदालतें, सभी जनपदों में स्थायी लोक अदालतें, 13 नए कमर्शियल कोर्ट्स, 218 पॉक्सो एक्ट की नई अदालतें जिसमें महिलाओं बच्चों के अपराध सुने जाएंगे, 25 नए फास्ट ट्रैक कोर्ट केवल एस सी एस टी के लिए, मोटर व्हीकल एक्ट के लिए अलग से कोर्ट, एनडीपीएस के लिए अलग से कोर्ट। न्यायपालिका के क्षेत्र में आमूलचूल परिवर्तन हुआ है, प्रदेश में कानून का राज कायम हुआ है।
कानून के मुद्दे पर विपक्ष लगातार हमलावर है, सरकार से ये बार बार कहता है कि अब भी वो कार्रवाइयां नहीं हो पाई हैं जो होनी बाकी हैं। क्या लगता है आपको विपक्ष किस तरह संतुष्ट होगा?
विपक्ष जिस ढंग से चर्चा कर रहा है, विपक्ष कभी संतुष्ट नहीं होगा। अगर संतुष्ट होना तो जनता उन्हें नकार नहीं देती। जनता ने बुरी तरह नकार दिया है। कई चुनाव में उनको स्थान वो नहीं मिल पाया जिसकी उम्मीद करते थे। विपक्ष किसी भी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी के समर्थन की बात नहीं करेगा। इस तरीके से अखबारों में सुर्खियां बनाने के लिए तरह तरह की बातें करते रहते हैं। मुझे लगता है कि आने वाले समय में जब चुनाव होगा, भारतीय जनता पार्टी 325 से भी अधिक सीटें जीतकर दोबारा सरकार बनाएगी और विपक्ष पुनः हाशिए पर रहेगा।
क्या लगता है आपको महिला अपराधों पर अंकुश लग पाया है या बाल अपराधों पर भी अंकुश लगा है?
जो जो पहले अपराध होते थे उसमें अपराधी सजा नहीं पाते थे। अब हमने, हमारी कोर्ट्स ने तीन महीने में, एक महीने में, दो महीने में भी बाल और महिला अपराधों में सजा दिलाने का काम किया है।
तो आने वाले समय में क्या इस तरीके की कोई नजीर और बनाई जाएगी, कुछ कानूनों में और बदलाव किया जाएगा?
लगातार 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 समय समय पर यदि आवश्यक हुआ हम जरूर बदलाव करेंगे।
सरकार के तीन साल पूरे होने पर क्या कोई बड़ा आयोजन होगा? कोरोना का भय है, कानून व्यवस्था के मुद्दे से अगर देखा जाए तो ये जो धरना प्रदर्शन हो रहे हैं, इनको भी कुछ रोकने की संभावना है?
दरअसल दरअसल करो कोरोना वायरस के कारण हम लोगों ने अलर्ट जारी किया है, भीड़ एकत्रित न की जाए और इसके एहतियात रखते हुए जो भी हम कर सकते हैं जरूर करेंगे।
धन्यवाद। ये थे कानून मंत्री Brajesh Pathak, जिनका साफ कहना है कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था का राज है और आने वाले समय में भी कानून मुद्दा एक बड़ा अहम मुद्दा रहेगा सरकार के लिए और जिस पर लगातार सरकार काम करती रहेगी। कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं Vijay Tripathi, Expose India, Lucknow.
Hi guys, it's Neetu Chandra. You're watching me on Expose India. Keep watching.